होशंगाबाद जिले की सिवनी मालवा में 23 जून को धामिया भर लाय मार्क पर सड़क से 500 मीटर दूर भॉंगा बाबा के पास मिली अधेरो की लाश के बाद पुलिस ने मृतक का पियम कराने के बाद 24 जून का हत्या का मामला दर्ज किया था जिसके बाद पुलिस ने जाच शुरू की तो पता चला की मामला सुपारी के लिंक था जिसमें मृतक में हर्बान सिंह राज पोतु मरतीस वर्ष निवासी बिसोनी कला की मा और भाई ने ही उसकी सुपारी हरदाजी लेके कुछ लोगों को दी थी हत्या की प्लानिंग मृतक के भाई की सिवनी मालवा स्थित मोबाईल दुकान पर की गई थी जिसमें मृतक का भाई एवं मा सम्मिलित थे घटना के बाद पुलिस ने मृतक की भाई एवं मा से कड़ाय से पूछ ताच की जिसमें सब कुछ खुल कर सामने आ गया घरेलों एवं बटवारे को विवार को लेकर हट्धा की गई थी S.D.O.P. सौम्या अग्रवाल ने बताया की मृतक घर में बढ़ा था और वो जमीन पर अपना हक जताता था जो की उसके भाई और मा को नागुजार हो रहा था जिसके चलिके ये बात परिचनूर्पो खट टक रही थी जिसके पाद मा और भाई ने सुपारी किलर को मेहरबान सिंह राजपूत की एक लाख रुपए में सुपारी देडी और सौदे के अनुसार सुपारी किलर को 30,000 रुपए एडवांस दे दिये गए थे एवं बाकी पैसे बकाया थे मेहरबान सिंह की हत्या सुपारी किलर की द्वारा 22 जून को ही जंगल में ले जाकर कर दी गई थी जिसके बाद उसके शव को हत्या के बाद धामनिया भरलाया रोड के पास थित होंका बाबा के पास लाकर फिंग दिया गया पुलिस पूचताच में आरोप्यों ने बताया कि मृतक की हत्या जंगल में ले जाकर पहले डंडे से मार पीट की गई उसके बाद उसका गलाद बाया गया था वही मेहरबांच सेंग राजपूत के शव पड़े होने की सुचना 23 चून को उसके ही भाई के द्वारा पुलिस को दी गई थी मौके पर पहुंची पुलिस को शव देखकर ही शक हो गया था कि मेहरबांच सेंग की हत्या कही और की गई थी जिसके बाद शव को यहाँ प्यांक दिया गया था घटना स्थल के पास ही मृतक का दो पहलिया वाहन भी पुलिस को खड़ा हुआ मिला था पुलिस के द्वारा मृतकी मा एवं भाई सहित दो सुपारी किलर को गिरफतार कर लिया गया है एवं अननतीन की तलाश पुलिस के द्वारा की जा रही है विवेचना पर उक आरोपी गणों में मृतक की माभाई एवं सुपारी लेने वाले आरोपी एवं उसके एक सहयोगी को गिरफतार कर न्यायाले में पेश किया गया उक्त संपून कारवाही में थाना प्रभारी मोनेका सिंग सहयक, उपनिरीक्षक आशीश तिरोल्या, प्रधानारक्षक कपिल, आरक्षक महिंद्र गुर्जर, शाकीर खान, बलराम, गौरी शंकर, नरेंदर राजपूद, महिला आरक्षक रोश्नी तिवारी, सहित चालक प्र प्रिस तारिक को पुलिस को सूचना मिली थी कि ग्राम धामनिया के पास में रोड के किनारे एक व्यक्ति की लाश पड़ी हुई है और मोटे सैकल कड़ी हुई है, तो पुलिस वहाँ पर पहुंची और पता करा तो बिसोनी कला का रहने वाला था, महरबान सिं राजपूद वो बॉडी उसकी थी और फिर वहाँ पर पुलिस के द्वारा मर्ग दर्थ किया गया, उसके भाई को वहाँ बलाया गया, उसमें इसकी शिनाग्धी की और इसके बाद पी-म कराया गया तो उसमें क्लियर हुआ कि उसका मर्डर किया गया है, तो थानव रभारी मोनिका की टीम के द्वारा तुरंत लगकर के आरोपी की तलाश जारी की गई तो उसमें ये ठीज सामने आई कि आरोपी के घर वाले ही उसका छोता भाई और उसकी माँ ने किसी सीरिल किलर को सुपारी दे करके उसकी हत्या प्लान की थी जो इनका मुख्यता घरेलू विवाद का मामल इस चीज को लेकर के घर वाले इस से परिशान थे और उसकी के कारण इनको ने इसकी हत्या प्लान की माँ और भाई को गरफतार करके नियायले पेश किया जा चुका है जो तीरियल के लग था उसके साथ उसको मिला करके पांच लोग थे इसमें शामिल तो इनको भी जो अभी 30,000 रुपे दिये जा चुके थे बाकी अमाउंट नहीं दिया गया था और भप्त्या की प्लानिंग जो हे नहीं की लेखिये सब उश्रमने है उसके भाई जो था म्रयतक का भाई वहस दूकान हो फिरुआ जारे श्ट्र के आज पाच यहिंड़न ज्यों टानिका उनको ही दोकान ही जो Сंवाल प्लानिंग है। जिसको सुपारी दी गए थी और इसकी माँ और इसकी भाई दोनों का involvement है